नमस्कार दोस्तों धान के पसलामा की वीडियो सीरीज में आप सभी का स्वागत है अगर देखा जाए तो सेप्टेमबर के महिने के शरुवाद हो चुकी है और अब तब तो खेतों में लगे धान के पौधे करी 60 से पैसर दिन के होने वाले है ऐसे में आप किसानों को अधिक साबधान होने के आविश्यक्ता है क्योंकि इसे समय धान के पौधों में ब्राउन प्लांट होपर कीट का आक्रमन शुरू हो जाता है पौधों में दो संख्या में व्रिदि कर धान के बालियों को नुकसान पहुचाता है ब्राउन प्लांट हॉपर के अंडे पौधे के बिल्कुल निचली इस्ताहा पर पाये जाते हैं आज से तस दिनों में अंडे निंफ में और करीब 15 से 20 दिनों के बाद ये 4 से 5 मिली मीटर लंबी और बुरे रंग के कीट में परिवर्दित हो जाते हैं अगर पौधों के एक शाकर पर एक एडल्ट कीट या निम्फ दिखाई देने लगी तो समझ जाईए कि अब इन कीटों को नेदित करने का समय आ चुका है तो चली समझते हैं कि आखिर क्या है वो वज़ा जिनके कारण आखिर क्या है लखषर्ण पोधे की पतिया पीले रंग से गुरे रंग में परिवर्टित होने के बाद तेजी से सूकने लगती है इस कीट के संक्रमेंट से प्रभावित फसले सूख कर जगा जगा पर जुलसी हुई या जली हुई दिखाई देती है इस समसे को हॉपर बर्न भी कहा जाता है कैसे करें ब्राउन प्लांट हॉपर पर नियंदरन खेट में जल निकास का प्रबंद करें फसल और मिट्टी के आविशक्ता अनुसार ही नाइट्रोजन यू उवको का स्तमाल करें समय समय पर खेट में खर्पतवार को निकाल दे खेट के आसपास लाइट फ्राप का स्तमाल करें नियंदरन के लिए इम्डा क्लोरोपेट 70% WG 12-14 ग्राम प्रती एकर और इम्डा क्लोरोपेट 17.8% SL 40-50 mm प्रती एकर की दर से इस्तमाल करें धान के खेटी से जोड़ी अन्य जानकरी प्राप करने के लिए नीचे दिये के लिंक पर क्लिक करके दिहात किसान आप डाउनलोड करें और ध्यात से जोड़िए दिहात का हाथ किसानों के साथ धन्यवाद